हेलो इन्वेस्टर, जैसा कि आपको पता है कि निफ्टी में करेक्शन थी। सुबह भी निफ्टी जो मॉर्निंग टाइम में था एक परसेंट डाउन था। क्लोजिंग वक्त आप जैसे कि देख सकते हो जो आज टुडे का था 0.16 परसेंट ऊपर तो था, लेकिन जो स्टार्टिंग टाइम था उसके अंदर 1.2 परसेंट तक नीचे निफ्टी डाउन था, और जो कि एक बहुत बड़ा नंबर होता है निफ्टी के लिए। अब यहाँ से देखना ये है कि आप कौन से stock पिक कर रहे हो, और एक बात ध्यान रखना कि कभी भी अपना प्रॉफिट जाने मत देना, अपने बुक्स में से प्रॉफिट बुक ज़रूर करना, और जिन जिन शेयरों में आपका प्रॉफिट है उन शेयरों में बुक करते रहिए। जैसे कि आज हमने अपने अजंता सोया में कुछ प्रॉफिट बुक किया है, एवरेज नीचे किया है, और आपको भी यही रिकमेंडेशन रहेगी कि हमेशा जो भी प्रॉफिट है आपको अपने बुक्स में नहीं छोड़ना चाहिए। यानी प्रॉफिट एंड लॉस जो स्टेटमेंट होता है वहाँ आपको जो प्रॉफिट दिख रहा है वो आपका एक्चुअल प्रॉफिट नहीं है। जब आपको वो प्रॉफिट बुक कर लेते हो तो वो एक्चुअल प्रॉफिट होता है, तो आपको प्रॉफिट हमेशा बुक करते रहना चाहिए। अब आगे बात करते हैं कौन से शेयर्स आपको यहाँ से भी नज़र रखने होंगे। तो सबसे पहला शेयर जो अगर हम अपनी साइड से बताएं, जो हमने बताया था आपको, वो अजंता सोया था। अब यहाँ से मैंने आपको टारगेट्स पहले ही दे चुके हैं कि 18% करेक्ट हो चुका है। यहाँ से अभी भी ये stock 140, 145 और 150 के बीच आपको मिल सकता है। वहाँ पे आपको यहाँ पे दोबारा एंट्री करनी है और अपना एवरेज डाउन करते रहना है। तो आगे चलते हैं दूसरा stock जो आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है, जो अब यहाँ से स्टेबल stocks लाने वाला हूँ। यहाँ पे देखिएगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ग्यारह परसेंट डाउन है। आ, अगर मैं पिछले महीनों से बात करूँ तो ग्यारह परसेंट डाउन है, जो कि एक बहुत अच्छा लेवल है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लिए। आप वहाँ पे ग्रैब कर सकते हो opportunity. State Bank of India में यहाँ से इस प्राइस के ऊपर मैं यहाँ से छः सौ रुपये का पहला टारगेट देखता हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। जब हमारी इकोनॉमिक साइकिल चलेगी तो सबसे पहले जो stock चलने वाले हैं वो बैंक्स होने वाले हैं, तो बैंक पे ज़रूर ध्यान रखिए, अच्छे बैंक्स पिक कीजिए। और मेरी तरफ से जो रिकमेंडेशन रहेगी आपको बैंक के लिए, उस बैंक पे ध्यान रखना है आपको एसबीआई पे। यहाँ से नीचे और करेक्शन हो सकती है अगर मार्केट डाउन रहा तो वहाँ पे आपको ज़रूर एसबीआई को उठाना है। और अगर आपके पोर्टफोलियो में नहीं है तो आप धीरे धीरे करके स्टार्ट फ्रेश बाइंग स्टार्ट कर सकते हैं। अब यहाँ से अब हम तीसरे stock पे चलते हैं अपने, और तीसरा stock अगर मैं आपको बताऊँ तो पूरे एक महीने में कम से कम नौ पॉइंट टू सिक्स यानी दस परसेंट के अप्रॉक्स अगर मैं मानूँ रफली तो stock करेक्ट कर चुका है। stock का नाम I R C T C है और मैं ये stock आपको बहुत समय से रेकमेंड करता आ रहा हूँ। स्प्लिट से पहले से रेकमेंड किया है ये stock को मैंने, और अभी भी अगर जिनके पास स्प्लिट से पहले का अगर नहीं भी बेचा है तो उनके पास फिफ्टी परसेंट ऑफ प्रॉफिट होगा, क्योंकि हमने नहीं बेचा है तो हमें पता है फिफ्टी परसेंट ऑफ आपका प्रॉफिट बचा हुआ है। आ, ये प्रॉफिट हंड्रेड और टू हंड्रेड परसेंट तक गया था, जिन्होंने बुक नहीं किया प्रॉफिट वहाँ से अभी भी फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट आपके पोर्टफोलियो में होगा। और ये stock मैं लॉन्ग टर्म के लिए देखता हूँ, ये जो यहाँ पे प्राइस दिख रहा है ये बहुत कम है मेरे हिसाब से, और यहाँ से आगे बहुत बड़ी पोटेंशियल है टूरिज़्म और इस कंपनी के लिए जो इस टूरिज़्म सेक्टर को डील करने वाली है, जो एक बैकबोन होने वाला है पूरे इंडिया का टूरिज़्म सेक्टर का। ये कंपनी आपको बहुत अच्छा फ्यूचर ग्रोथ यहाँ से दिखाती हुई नज़र आएगी, जिसके लिए मैं आपको ये कंपनी रिकमेंड करूँगा।
अब बात करते हैं रिटेल। रिटेल में आपको क्या लेना चाहिए? सबसे पहली बात, अगर आप कुछ भी कैसा भी पेंडेमिक आए या जाए, चाहे मार्केट कैसी भी रहे, आप एवेन्यू सुपर मार्ट को हमेशा ट्रैक कीजिएगा, बिकॉज़ आप हर चीज़ रोक सकते हैं, अपनी फैशंस, फैशन की लाइफस्टाइल रोक सकते हैं, आप लग्जरी चीज़ें नहीं ले सकते, लेकिन जो डेली बेसिस पे जो आपको सामान लेना है, ख़रीदना है, वो आपको ख़रीदना ही पड़ेगा और उसके लिए डी मार्ट कभी बंद नहीं होगा, चाहे कैसे भी सिचुएशन अगर मार्केट में हो या आपकी कंट्री में हो। तो सबसे पहली बात यह है, जो गिरावट है ये आपके लिए एक मौका होना चाहिए। हर गिरावट में आपके पास एक मौका होता है, इस गिरावट में भी आपके पास मौका है, आप इसे ग्रैब कर सकते हो नीचे लेवल्स पे। और जिनके पास अच्छा खासा क्वान्टिटी है उनके लिए और भी नीचे प्राइस करने के लिए, यानी आप इसमें और हिस्सेदारी ख़रीद के अपना एवरेज प्राइस है वो डाउन कर सकते हैं। और ये शेयर एवेन्यू सुपरमार्ट ए के डी मार्ट आपको बहुत अच्छा फ्यूचर ग्रोथ यहाँ से भी प्रेजेंट करता हुआ दिखेगा। आपको इन पांच stocks पे नज़र बना के रखनी है और जो हमारे फेवरेट stock हैं उनके लेवल्स आपको पता है, उन लेवल्स पे आपको बाइंग करनी है और आपने पैसे सही जगह इन्वेस्ट करने हैं। लास्ट में आपको बोलता हुआ ज़रूर जाऊंगा कि चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। उससे भी इम्पोर्टेंट ये है कि आप अपने प्रॉफिट एंड लॉस के जो अप डाउन होते हैं डेली प्रॉफिट, उसमें से प्रॉफिट बुक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमेशा प्रॉफिट बुक करना ज़रूरी है। आप अपना मार्क सेट कीजिए ट्वेंटी परसेंट, थर्टी, फिफ्टी या हंड्रेड परसेंट। आप जिस मार्क पे आप अपना प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं, दस, बीस, पच्चीस परसेंट प्रॉफिट ज़रूर बुक कीजिए। Thank you for watching, have a nice day.